Good morning friend, this is Ajit again. और आज हम लोग डिस्कस करेंगे, छोटा सा कॉन्सेप्ट है, बेहद अच्छा एक कॉन्सेप्ट है, अभी तक हम लोग एंजॉय करते आ रहे हैं। तो आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं वाटर बैरोमीटर्स को, ठीक है। इससे पहले क्या था कि प्रेशर मेजरमेंट के लिए हम लोगों ने मरकरी बैरोमीटर्स को देखा था, जिसमें बताया था कि अगर हमारे पास कंसीडर हमने कहा था कि अगर हमारे पास सपोज एक कंटेनर में फ्लूइड के रूप में मरकरी हो और हम एक ट्यूब को, वैक्यूम ट्यूब को इसमें अगर इंसर्ट करते हैं तो ये क्या होता है कि मरकरी के फ्लूइड्स जो है खुद को ऊपर की तरफ शिफ्ट कर देंगे। वजह क्या है? कैपिलरीज हो गए। वजह है कि यहाँ पर लग रहा है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, इस साइड भी लग रहा है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, और इसके अंदर लेवल पर उस प्रेशर को बराबर करने के लिए तो उतनी मरकरी शिफ्ट होगी ऊपर, ताकि वो अपने वेट के अकॉर्डिंग प्रेशर लगा सके। और प्रेशर लगाने के लिए उसे हमने कहा था कि 76 सेंटीमीटर हाइट को पकड़ना पड़ेगा, ठीक है। एक डायग्राम के थ्रू देखे थे जो हमारे वीडियोस में फर्स्ट सेकंड वीडियो में शायद इसको डिस्कस किया था। आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि अगर हम इस बैरोमीटर्स में जहां हम मरकरी को ले रहे थे, अगर मरकरी के जगह पर लिक्विड के रूप में वाटर को लिया जाए तो क्या होगा? कुछ होगा नहीं, वही चीज होगा जो मरकरी में हुआ। मतलब कि सपोज आपने क्या किया, सपोज, ठीक है, आप कर क्या रहे हो कि आप एक कंटेनर ले रहे हो और कंटेनर में, हाँ कंटेनर में क्या कर रहे हो, अरे भाई मिट जाओ, चलो कोई बात नहीं। अगर हम कहें कि हमने एक कंटेनर ले रखा है और कंटेनर लेने के बाद कंटेनर में हम क्या करने वाले हैं, तो कंटेनर में हमारा फ्लूइड्स के रूप में वाटर, ठीक है, कंटेनर में हमारे फ्लूइड्स के रूप में वाटर। इस बार मैं कोई दूसरी लिक्विड नहीं ले रहा हूं, एक वाटर ले रहा हूं। चेक करना है कि इस बैरोमीटर्स में हमें वाटर की क्या हाइट मिलेगी जिसके हम बोल सकते हैं कि यह एटमॉस्फेरिक प्रेशर को डेवलप कर दे। तो देखो क्या करेंगे हम, अगर वाटर को लेके बैठे हैं तो एक वैक्यूम ट्यूब्स को इसमें डालने की कोशिश करें। जैसे ही वैक्यूम ट्यूब को डालेंगे तो आप ये कह सकते हो कि सर ऐसा है कि हमारे पास यहां जो प्रेशर लग रहा है या यहां जो प्रेशर लग रहा है वो तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर, मतलब कि आप ये कह सकते हो कि यहां तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है, यहां एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है। तो वाटर के लेवल पर अगर हम चाहें कि वाटर के लेवल पर क्या है, तो वाटर के लेवल यह पॉइंट हुआ, यह पॉइंट हुआ और पॉइंट ये हुआ, इन तीनों जगह पर प्रेशर बराबर होने चाहिए। बराबर होने के लिए यह तो वैक्यूम है, अरे भाई वैक्यूम है मतलब यह तो कोई प्रेशर दे ही नहीं रहा है, तो प्रेशर नहीं दे रहा है तो प्रेशर देगा कौन? तो करेगा क्या कि ऐसा वैक्यूम दे करके वाटर अपने आप को ऊपर उठाने की कोशिश करेगा। ठीक है, जाग गया वाटर, जाग गया वाटर, ऊपर जा रहा है। कहां तक वाटर ऊपर जाएगा? तो एक हाइट को अचीव करेगा जिस हाइट के कॉलम, ठीक है ना, मतलब ये जो वाटर का कॉलम बन रहा है वो इतना सफिशिएंट हो कि अपने वेट के द्वारा यहां पर क्या प्रेशर क्रिएट कर सके, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। सपोज ऊपर तो अपने माना कि प्रेशर यहां जीरो रहेगा, तो हम मान लेते हैं कि let height of water column is h। तो आप बोल सकते हो कि इस पॉइंट पर अगर हम मान ले पॉइंट ए मान रहे हैं, पॉइंट बी मान रहे हैं और पॉइंट सी, और हम कह रहे हैं कि pressure at point A must be equal to point B and must be equal to point C होना है, तो पॉइंट ए का जो प्रेशर होगा वो लिखा जा सकता है P plus rho, क्योंकि नीचे आ रहे हैं तो बढ़ना है, प्लस कर रहे हैं rho G H, where rho is density of water. Rho क्या हो रहा है यहां हम इंडिकेट करना चाह रहे हैं डेंसिटी ऑफ वाटर। ठीक है, अगर इस डिटेल के साथ हम वर्क कर रहे हैं तो देखो दोस्त होगा क्या, पीबी जो इक्वल है वह तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है, वैक्यूम होने के कारण इनिशियली इसके टॉप पर लगने वाला प्रेशर हो गया है 0 plus rho G H and is equal to pressure, atmospheric pressure 0.01 into 10 raised to 5। ठीक है, रो की वैल्यूज डाल दो, नोन है, जी की वैल्यूज नोन है एंड एच की वैल्यूज डाल करके इसे सॉल्व करें, जो हम आपके लिए अभी नहीं करने वाले हैं। तो h approximately 10 metre आएगा। अब इस रिजल्ट को देखें कि क्या है। अगर हम यहां वाटर बैरोमीटर ले तो वाटर बैरोमीटर का कॉन्सेप्ट भी मरकरी बैरोमीटर जैसा ही होगा। ठीक है, मरकरी बैरोमीटर का मतलब क्या है कि जो मरकरी की कॉन्सेप्चुअल बात है, क्योंकि वो प्रेशर को मेंटेन करने के लिए वैक्यूम्स की तरफ अपने आप को लिफ्ट कर रहा है, तो ये यहां भी लिफ्ट करे। लेकिन यहां पर क्या है कि जो हाइट आ रहा है वो 10 मीटर है, और अगर हम कहें मरकरी बैरोमीटर में तो मरकरी बैरोमीटर में ये जो हाइट थी वह हाइट आया था अपना 76 सेंटीमीटर, या फिर बोल सके कि 0.76 मीटर। अब थोड़ा सा आप देख लो, अगर आप science के स्टूडेंट हो तो कहो क्या यह हमारे लिए पॉसिबल है कि 10 मीटर के सेटअप को लेकर के जा और एटमॉस्फेरिक प्रेशर के रीडिंग करे। मतलब हमारे पास एक ट्यूब 10 मीटर हाइट का है और उसको लेकर के हम डेमोन्स्ट्रेट करने आए कि भाई इस तरह से मेजरमेंट करते हैं, या फिर हमारे पास 1 मीटर से भी छोटा एक हाइट का सेटअप है जो हमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर को कैलकुलेट करके देखते हैं। मतलब एक तरह से सीधी बात है कि कन्विंसिंग कौन सा, ठीक है। तो यहाँ मरकरी बैरोमीटर्स क्या होता है कि एक लिमिटेड हाइट, मतलब उसमें ट्यूब के हाइट ऐसा है जो आप लैब सेटअप में इजीली यूज कर सकते हो, इसलिए आप वाटर ना यूज करके फ्लूइड के रूप में मरकरी करें। मैं ये भी बात क्लियर कर दूं कि यहाँ पर मरकरी वाटर के अलावा भी आप दुनिया की कोई भी दूसरी फ्लूइड जिसकी आपकी डेंसिटी नोन हो उसे भी लीजिएगा तो कुछ न कुछ हाइट पर जाकर के वो रुकेगा, ठीक है। तो आप उससे भी बैरोमीटर्स खुद घर पर बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सब बैरोमीटर्स का कॉन्सेप्ट यही होगा कि आप क्या करोगे, एक कंटेनर में एक वैक्यूम ट्यूब्स को डालोगे, वो खुद ब खुद हाइट को राइज करना शुरू करेगा, उस हाइट पर लेके जाएगा ताकि इन प्रेशर को इक्वेट कर सके, ठीक है। तो अगर कोई बोले कि वाटर बैरोमीटर्स क्यों नहीं है, तो वाटर बैरोमीटर्स है, ठीक है, बट वो प्रैक्टिकल इसलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि इसमें जो हाइट चाहिए कॉलम का वो 10 मीटर के अप्रॉक्स चाहिए, जो कि कन्विंसिंग नहीं है, इसलिए हम इसे फ्रिक्वेंटली यूज नहीं कर सकते, ठीक है। ये अपना कॉन्सेप्ट। स्क्रीनशॉट, बस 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 अपनी पावरफुल स्क्रीनशॉट के बाद चले, यस प्रॉब्लम। प्रॉब्लम बोलो कि अगर जैसी प्रॉब्लम देखते हो तो बोलोगे कि सर आप रुक जाओ, नाश्ता पानी करना है कर लो, लेकिन कर नहीं सकते क्योंकि ऑनलाइन है, ज़्यादा समय नहीं है। तो ऑब्वियस है कि प्रॉब्लम देखते ही आपने मेरे वीडियोस को रोक दिया होगा, उसके बाद प्रॉब्लम को आराम से सॉल्व कर रहे हैं, 1 मिनट, 2 मिनट, 3 मिनट, 5 मिनट भी लगे कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर आप अटेम्प्ट ले रहे हैं प्रॉब्लम को तो लीजिए, और ले चुके हैं तो फिर से लीजिए कि भाई सही हुआ कि नहीं हुआ। क्योंकि अगर आप कोई भी चैनल पर यूट्यूब क्लासेस पर कर रहे हैं, एक छोटी सी बात है जो आपसे रहेगी दोस्त, प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को देख करके समझने की कोशिश मत करो क्योंकि सीख शायद नहीं पाओगे। अगर सीखना है और एग्जाम में खुद को परफॉर्म देना है तो क्या करना पड़ेगा कि प्रॉब्लम देखने के बाद सर की बातों को सुनने से पहले रुक दो, प्रॉब्लम खुद पढ़ो। अगर उन्होंने ये प्रॉब्लम्स को प्रेजेंट किया है तो इसका मतलब कि उसके पहले के बेसिक कॉन्सेप्ट को दे चुके हैं और वो एक्सपेक्ट करते हैं कि आप अपना इनपुट जरूर दें, ठीक है। एक बार जरूर अटेम्प्ट ले ले, अगर इनकेस लगता है डाउट तो उसके बाद हल्के हिंट्स को लेने के बाद फिर से अटेम्प्ट ले और उसके बाद सॉल्यूशन देखे अगर आपको सीखना है तो। बाकी नोट्स बनानी है तो वेल एंड गुड चीज़ है कि आप थोरली आराम से बना लो और आराम से बना करके नोट्स रखो ताकि आपके सिबलिंग्स को दिखाने में हो जाए कि भाई हाँ हम भी पढ़ते थे, नोट्स देखो कितना शानदार है, ठीक है। तो अब चले प्रॉब्लम्स के बारे में। अगर प्रॉब्लम आपने अटेम्प्ट लिया तो कह रहा है कि U tube open at one end, obviously one end पर ओपन है, मतलब इस एंड पर ओपन है, ठीक है, इस एंड पर ओपन है। प्रॉब्लम्स को एक, और find the relation between P that is gas का ये जो प्रेशर है, क्योंकि इसको क्लोज किया हुआ है तो इस P का रिलेशन हमें चाहिए with atmospheric pressure. Given data है कि D2 कहाँ है दोस्त, D2, yes, इस कॉलम में यह जो D2 है, इस D2 के बारे में कुछ लिखा है कि D2 is 2 into 13.6 gram per cube centimetre and D1 is 13.6 gram cube centimetre, ठीक है ना। चलो कुछ कुछ तो होगा। तो हम देख लेते हैं सिचुएशन को। सिचुएशन ये है कि यहां पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर ओपन एंड पर लग रहा है, जिससे 25 सेंटीमीटर नीचे और उसके 26 सेंटीमीटर नीचे में जाकर के इस साइड में वो सेटल हो गया। मतलब यहां पर हमें इस हाइट पर वर्क करेंगे तो फायदा क्या होगा कि इस हाइट पर तो ये प्रेशर मालूम है, या तो P लग रहा है, और इस साइड का इक्वेशन लिख देंगे, दोनों बराबर कर देंगे, हो गया। बोलो कि भाई तेज स्टूडेंट है आप, ऐसे ऐसे सवाल पूछते हो। चलो देख लेते फिर से दो part, part A part B। 10 part A side में पहले LHS की तरफ लिख लेंगे और पार्ट बी को RHS में इक्वेट कर देंगे, क्योंकि अपना कुछ फंडा क्लियर है भाई। तो सॉल्यूशन को देखें, पार्ट ए पार्ट की तरफ यहां पर प्रेशर PA, चलो भाई PA plus plus इसलिए क्योंकि हम इससे नीचे आ रहे हैं, तो नीचे आ रहे हैं तो हम कर रहे हैं रो जी एच, रो भी कौन सा, तो D2, sorry D2 लिख देते हैं ताकि अपना डेंसिटी यहां पर D के टर्म्स में दिया है, तो हम कर दें D2GH, ठीक है। उसके बाद हम यहां से भी यहां आना पड़ेगा, तभी हम इस वाटर लेवल को मैच कर पाएंगे। मतलब यह दूसरी लिक्विड होगी, दूसरी लिक्विड मतलब डेंसिटी D1, तो प्लस नीचे ही आ रहे हैं तो प्लस D1G, अरे भाई इसको H1 height ले लेते हैं, इसको H2 is equal to, यही तो है भाई pressure, pressure is equal to यहां पर P right hand side B part में सब कुछ हो गया। चलो देखते हैं, pressure PA plus D2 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 2 into 13.6 gram cubic centimetre. अभी कुछ में नहीं है तो हम ग्राम क्यूबिक सेंटीमीटर में भी ले ले, तो हम कर दे, ठीक है भाई CGS में काम कर रहा है तो हम CGS में ही काम कर देते हैं। हाइट 25 दिया है तो 25 प्लस D1 13.6, sorry HG भी करना है G, ठीक है। D1 है अपना 26 इंटू 13.6 into G is equal to P। चलो भाई करते हैं, PA plus 25 into 2, 13.6 G हम कॉमन ले रहे हैं, 13.6 G common, और ये है 25 इंटू 2 मतलब 50 plus 26 is equal to P। Pressure plus 13.6 G, ये हुआ 76 is equal to P। ध्यान रहे कि यह जो हमारा वर्किंग हो रहा है अभी CGS के अनुसार हो रहा है, क्योंकि हम सेंटीमीटर को ही ले रहे हैं। अब यहाँ के बाद से कुछ क्या लिखना है तो इसको समझते हैं। बस बोर्ड के इस पार्ट को ले रहे हैं जो हमारा एक्स्ट्रा पार्ट की तरफ यूज करेगा। मरकरी बैरोमीटर्स में एक बार गौर करना था कि हमने कहा था कि मरकरी 76 सेंटीमीटर की हाइट पर जाता है, 76 सेंटीमीटर ऑफ Hg, तो यह हमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर देता है PA। 76 centimetre of Hg कहने का मतलब है कि रो जी एच इसका अगर देंगे तो 76 हाइट हो गया। मरकरी की जो डेंसिटी होती है वो होता है 13.6, ठीक है। अगर आप ना जानते हो तो आपको बता दें, क्योंकि हम तो तेज बच्चों के टीचर हैं तो हमको तो मालूम होगा ही, आपके साथ रहते रहते हम भी तेज हैं। तो 13.6, तो 13.6 into G is equal to P है। बस हम ये दिखाना चाह रहे हैं। क्या आप ये गौर कर रहे हो कि ये वही है, मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है। तो अगर हम कहें कि यह हुआ एटमॉस्फेरिक प्रेशर प्लस एक और atmospheric pressure is equal to P, तो आप कह सकते हो P is equal to 2PA। मतलब कि यहाँ इस सिचुएशन में जो प्रेशर है वो 2 टाइम्स एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर। जिन बच्चों को डिटेल में ये ध्यान में ना हो तो मरकरी बैरोमीटर्स में जाएं, वहाँ पर सॉल्यूशन को सॉल्व करेंगे तो यही आएगा। नहीं भी सॉल्यूशन को सॉल्व करेंगे तो मैं आपको बता रहा हूँ कि 76 सेंटीमीटर ऑफ Hg मतलब 76 सेंटीमीटर Hg column के द्वारा प्रेशर जो कि आ जाएगा 76 into 13.6 that is density of mercury into G, और जो इक्वल है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है। तो इस वीडियोस को भी बहुत ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे क्योंकि मेरा उद्देश्य क्लियर है कि आप वीडियोस को एंजॉय करें, ऐसा बिल्कुल नहीं कि हमारे यूट्यूब्स के जो होते हैं कि भाई व्यूज़ बढ़ाओ, सब्सक्राइबर बढ़ाओ, लाइक्स बढ़ाओ, वैसा कुछ नहीं, और ना बढ़ाओ, ठीक है। आप चुपचाप से बिना किसी को बताए यहाँ पढ़ लो, अगर लगता है ठीक तो। बाकी यहाँ पर यह चीज़ है, अगर आपके पास कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए, प्रयास करेंगे कि आपको शिकायत का मौका ना मिले और मनोरंजन नहीं पढ़ाई करेंगे, ठीक है। इसके लिए धन्यवाद। Have a nice day.